બીજેપી સાંસદ તેજસ્વી સૂર્યા શું કહી રહ્યા છે, જુઓ વીડિયો.
कि ये मैन मेड डिजास्टर है और।
देखिए, पिछले पाँच साल में देश में जितने भी लैंडस्लाइड्स हुए हैं, उसमें 60 परसेंट से ज़्यादा लैंडस्लाइड सिर्फ केरला में हुए हैं। हर साल केरला में लैंडस्लाइड्स होता है, हर साल आम जनता की मृत्यु होती है। कुछ दिन के लिए चर्चा होते हैं, पर उसके बाद कुछ कार्रवाई नहीं होता है, लॉन्ग टर्म सोल्यूशंस नहीं होता है। आज सदन में इस इश्यू को हमने उठाए थे और हमने पूछे कि वहां के सरकार बार बार अलग अलग एजेंसीज, अलग अलग केंद्रीय सरकार के संस्थाएं वार्निंग्स देने के बाद भी क्यों इसके ऊपर ये कार्रवाई नहीं करते हैं। एक हफ्ते पहले, मतलब जुलाई ट्वेंटी थर्ड को माननीय गृह मंत्री जी ने, गृह मंत्रालय ने एक वार्निंग दिए थे केंद्र राज्य सरकार को कि आप इवैक्यूएशन कर दीजिए, वहां लैंडस्लाइड्स होने का संभावना है, पर उसके ऊपर भी काम नहीं हुआ, उसके ऊपर भी कुछ नहीं हुआ। इसी साल जनवरी 2024 आईआईटी दिल्ली ने केरला सरकार को बताया था कि वायनाड और वायनाड के आसपास के इलाका हाई रिस्क और वेरी हाई रिस्क जोन है, वहां से आप 4000 परिवार को आप इवैक्यूएट कर दीजिए, वो भी नहीं हुआ। 2020 में केरला डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने स्टडी करने के बाद उन्होंने बोला कि वायनाड के आसपास के जो सिस्मिक जोन है, इको सेंसिटिव जोन है, वहां से आप इलीगल इंक्रोचमेंट्स को इवैक्यूएट कर दीजिए, 4000 परिवार को आप अलग जगह से आप शिफ्ट कर दीजिए। उसका भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? केरला सरकार के फॉरेस्ट मिनिस्टर लास्ट 2021 में के राजू उनका नाम है, केरला सरकार के फॉरेस्ट मिनिस्टर ने असेंबली में बयान दिए कि हम इलीगल एनक्रोचमेंट्स को इसलिए नहीं हम क्लियर कर पा रहे हैं क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर है और कुछ रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस के प्रेशर है। केरला के यूडीएफ और एलडीएफ दोनों सरकार, कांग्रेस के ये इंडी गठबंधन के सरकार वोट बैंक पॉलिटिक्स के कारण ये इलीगल एनक्रोचमेंट्स को नहीं क्लियर कर रहे हैं और यही मूलभूत कारण है जिसके कारण आज भी केरला में इस प्रकार के एक मैन मेड डिजास्टर में आम जनता की मृत्यु हो रहा है।